हाय एवरीवन, सो मैं हूं bhawna bathla from the Wheel Of Fortune 369 से आप सभी की Tarot कार्ड रीडर। आज हम चेकआउट करने वाले हैं आपके पर्सन के MORNING THOUGHTS और MORNING FEELINGS क्या हैं, ठीक है। लेकिन उससे पहले अगर आप नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आए जब भी मैं कोई न्यू वीडियो पोस्ट करती हूँ। ओके, एंड आप चाहते हो ना मैं आपके लिए और ऐसी वीडियोस बनाऊँ तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक करना है। फेसबुक पर हो तो मेरे पेज को फॉलो कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ओके, एंड, uh, अगर आप मेरा WhatsApp GROUP ज्वाइन करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। मेरी टीम से कांटेक्ट करने के लिए रिगार्डिंग कोर्सेज, uh, या फिर हमारे प्रोडक्ट्स के लिए तो मेरी टीम का नंबर भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है। चलिए तो गाइज ये एक जनरल timeless collective reading है, आप सभी के लिए बनाई जा रही है, किसी स्पेसिफिक पर्सन की नहीं है ये, ठीक है। तो आप सभी के लिए रीडिंग बनाई जा रही है। एंड, uh, इट वॉज लाइक कि अगर आप एक नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हो ना तो ये रीडिंग आपके लिए, ठीक है। और साथ ही साथ जब मैं कार्ड्स को शफल करूं तो अपने पर्सन के बारे में सोचिए ताकि रीडिंग एक अच्छे लेवल से ना आपके साथ रेजोनेट कर सके। चलिए देखते हैं कि क्या सोच रहे हैं आपके person. Please divine universe angels spirit guides बताएं मेरे व्यूअर्स को कि जिस पर्सन ने उनको नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन दी, ठीक है, नो कॉन्टैक्ट दिया, सेपरेशन दिया, आज सुबह वो पर्सन किस एनर्जी में है। <coughs> Sorry, three of cups, okay, so nine of wand की एनर्जी भी है, ठीक है। आपकी फीलिंग्स भी देखेंगे, ठीक है। And four of cups, seven of wands और बॉटम में है पेज ऑफ स्वॉर्ड है, ठीक है। आपकी देखते हैं आप क्या फील कर रहे हो। प्लीज डिवाइन यूनिवर्स एंजल्स बताएं मेरे व्यूअर्स को क्या फील कर रहे हैं मेरे viewers. Justice, okay, three of sword, क्या आपकी फीलिंग्स उठकर आ रही हैं, ठीक है ना। एट ऑफ कप्स, ठीक है, और देखते हैं ten of wands, one more, oh my god, ace of cup is also है। बॉटम में देख लेते हैं तो यहाँ पर बॉटम में है नाइट ऑफ कप, ठीक है, यहाँ रख देते हैं। Okay guys, so what I am feeling सबसे पहले तो सारे ज़ोडिएक साइंस यहाँ पर हैं, ठीक है। Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn and Aries, Leo, Sagittarius, यानी ऑलमोस्ट सारे ही ज़ोडिएक साइंस हैं यहाँ पर, है ना। ये आपके आपके पर्सन के हो सकते हैं और हो गए भी एटलीस्ट। सो यहाँ पर मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे जो, लाइक स्पेसिफिकली जो आपके पर्सन है ना, यस, तो इट वाज लाइक, देखो मतलब बहुत स्ट्रांगली उनकी तरफ से एनर्जी आ रही है, जैसे it was like ना play boy kind of energy कि बिल्कुल भी इस रिलेशनशिप को सीरियस नहीं ले रहे थे आपके पर्सन, सिर्फ एक टाइम पास के बेसिस पर इस रिलेशनशिप को उन्होंने लिया था, ठीक है। स्टेबिलिटी नहीं ढूंढी थी उन्होंने इस रिलेशनशिप पे, ठीक है। तो इट वाज लाइक मतलब मुझे ये वाली एनर्जी दिख रही है, a play boy kind of a play boy play girl और समथिंग लाइक that. तो ऐसी एनर्जीज मुझे यहाँ पर दिख रही है कि सिर्फ इस रिलेशनशिप में ज़्यादा सीरियसनेस नहीं दिख रही है मुझे ऑलमोस्ट, ठीक है। जो स्टार्टिंग ऑफ द रिलेशनशिप थी तो इतनी सीरियसनेस नहीं थी, ठीक है। आपको बहुत ज़्यादा इग्नोरेंस करना, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा इंजॉय करना और आप ऑलमोस्ट उनकी तरफ देखते रहते थे, वो वाली एनर्जीज मुझे यहाँ पर दिख रही है। जब इस रिलेशनशिप में थे तब भी आपने बहुत दर्द पेन सहा है, तब भी आप बहुत रोए हो, और अब जब ये नो कॉन्टैक्ट आपको मिल गया ना तब भी आपकी यही सिचुएशन है कि आप बहुत ज़्यादा परेशान होते हो। मेन यहाँ पर मुझे इशू ये चीज़ दिख रही है कि अगर दोबारा से आपके पर्सन आपकी ज़िंदगी में आ गए ना तो यू आर लाइक, सबसे पहले तो आपके माइंड में ये थिंकिंग आने वाली है कि यार मैं दोबारा इस पर्सन पे भरोसा कैसे करूँगी, है ना। तो वो वाली सिचुएशन मुझे यहाँ पर दिख रही है कि अगर वो दोबारा आ भी गए ना आपकी ज़िंदगी में, दोबारा आपको कॉल मैसेज, लाइक मुझे ऐसा दिख रहा है कि करने की कोशिश कर रहे हैं, मे बी फर्स्ट मैसेज शायद वो आपसे फ्रेंडशिप के लिए करें कि मुझे तुमसे फ्रेंडशिप करनी है, एटलीस्ट हम फ्रेंड्स तो रह सकते हैं अगर हम रिलेशनशिप में नहीं भी हो सकते हैं, और फिर धीरे धीरे वो अपनी फीलिंग्स बताएं या ऐसे कुछ स्ट्रैटेजी या प्लानिंग तो आपकी इस पर्सन की साइड से मुझे दिख रही है, ठीक है। मेनली मुझे यहाँ पर दिख रही है जैसे आपके पर्सन में ना ईगो एटीट्यूड के इशू तो इतना हाई है भैया कि मतलब मैं क्या कहूँ, ठीक है, बहुत हाई है एटीट्यूड है, ठीक है। ईगो इतना भरकर है कि वो रिजेक्शन से डरते हैं, वो डरते हैं इस चीज़ से कि कहीं वो आपकी तरफ आए और आप उन्हें ना मना कर दो, ठीक है। इस चीज़ से बहुत ज़्यादा डरते भी हैं आपके पर्सन। और यहाँ पर मुझे ये भी चीज़ दिख रही है जैसे आपके जाने के बाद, जब तक आपके साथ रिलेशनशिप में थे शायद तब तक उनकी ऐसी एनर्जी थी कि वो आ, मतलब सिर्फ एक टाइम पास की तरह इस रिलेशनशिप को ले रहे थे, ठीक है। लेकिन जब से आप गए हो उसके बाद से उनकी ऐसी एनर्जी हो गई है कि शायद उन्हें ऐसा महसूस हो रहा है कि आपके सिवाय वो किसी और के बारे में नहीं सोच सकते, ठीक है। मुझे यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि जैसे आपके पर्सन का जो पास्ट रिलेशनशिप रहा है ना वो भी पॉजिटिव नहीं रहा। उनके past relationship was like this, ठीक है, मतलब बहुत डिसहार्टनिंग था, मतलब बहुत जैसे लगाव उनको अपने पास्ट रिलेशनशिप में हुआ है किसी पर्सन से, और जब उन्हें वहाँ से उन्हें भी प्यार नहीं मिला ना, उनको भी इमोशंस नहीं मिले, तो उसके बाद से उनका प्यार के ऊपर से जैसे भरोसा उतर गया। और ये चीज़ आप उनके बिहेवियर में आपने शुरू से देखी होगी कि रही है ये चीज़ें, है ना। पास्ट कनेक्शन जो उनका था वो बिल्कुल भी पॉजिटिव नहीं था और इस कारण वो बिल्कुल भी हैप्पी फील नहीं करते, ठीक है। और ये चीज़ें मतलब उन्होंने काफ़ी कुछ है जो मतलब व्हाट आई बिलीव ना कि पास्ट में झेला है, देखा है, जो कम नहीं है, बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और यहाँ पर मुझे ऐसी एनर्जीज दिख रही है कि आप कहीं ना कहीं भगवान से मांगते हो यार जस्टिस मिले, आपके साथ फेयर हो, आप कोशिश करते हो उनसे, लाइक अगर वो आपसे बात करने की भी कोशिश करते हैं ना, आप रिप्लाई नहीं करते हो या फिर बहुत लेट रिप्लाई करोगे एक दो चार घंटे बाद। द रीज़न इज़ आप चाहते हो कि उनको भी पता चले ना कि यार दर्द होता है, ठीक है, ये पेन क्या नाम की चीज़ क्या होती है। तो आप भी कहीं ना कहीं रियलाइज़ करवाना चाहते हो उनको इस दर्द का, इस कि जो दर्द आपने झेला, ठीक है, कि इग्नोरेंस क्या होती है, क्या कहते हैं इग्नोरेंस। तो यहाँ पर मुझे ऑलमोस्ट ऐसी सिचुएशन दिख रही है कि आप कहीं ना कहीं ना जस्टिस मांगते हो। आपको ऐसा लगता है कि यार मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ है, मैंने ही ऐसा क्या कर दिया जो मेरे साथ ये सब चीज़ें मुझे झेलनी पड़ रही हैं। बहुत स्ट्रांगली बर्डन की एनर्जीज यहाँ पर दिख रही है मुझे। यहाँ पर ये एनर्जीज भी दिख रही हैं जैसे आपने अपने इमोशंस को बहुत स्ट्रांगली ना कंट्रोल कर रखा है, बहुत स्ट्रांगली, ठीक है। आप अपने इमोशंस को, आपको पता है कि इस पर्सन के साथ अब मैं इमोशनली तो डील नहीं कर सकती हूँ, बट हाँ मुझे प्रैक्टिकल होकर इस पर्सन के साथ अब डील करना पड़ेगा, क्योंकि ये पर्सन वो नहीं है जो प्यार से, वो होता है ना प्यार वाला भूत नहीं है ये, है ना, दिमाग से चलना पड़ेगा इसके साथ। तो वो वाली एनर्जीज मुझे यहाँ पर दिख रही हैं स्पेसिफिकली। और आपके पर्सन की अगर मैं MORNING THOUGHTS देखूँ ना, तो it was strongly what I am feeling कि आपके पर्सन आपसे बात तो करना चाह रहे हैं, लेकिन बहुत फियर्स, इनसिक्योरिटीज, डर ऑफ रिजेक्शन, इस कारण वो आपसे ना प्रॉपरली खुल के बात नहीं कर पा रहे, प्रॉपरली इमोशंस नहीं आ रहे, ठीक है। और ऐसी सिचुएशन में वो ना क्लियर ही नहीं है अपने थॉट्स से। तो मैं आपको यही कहूँगी कि अगर इस टाइम पर आप पेशेंटली वेट करो, आप दोनों के लिए ये सलाह है, ठीक है, कि मतलब it's it's a time to wait, wait करो थोड़ा टाइम, ठीक है, एंड जस्ट सी, वो डेफिनेटली कनेक्शन में आएंगे, डेफिनेटली एफर्ट भी डालेंगे इस कनेक्शन में, लेकिन अभी जो टाइम है वो है वेट करने का, है ना। तो just wait and then watch कि क्या होता है। चलिए देखते हैं अगर इस समय आपके पर्सन आपको कुछ कहना चाहते, कुछ बोलना चाहते। चलो एक कार्ड अपने आप उठ कर आया है। I feel at ease when I am with you. जब वो आपके साथ होते हैं ना, वो बहुत कंफर्टेबल ईज की पोजीशन में मतलब होते हैं, एकदम उनको बनना नहीं पड़ता है, वो जो है जैसे हैं वो वैसा दिखाते हैं अपने आप को, ठीक है। तो वो कहीं ना कहीं ऐसी एनर्जी वो फील कर रहे हैं, रियलाइज कर रहे हैं इस प्रेजेंट मोमेंट पर, इस करंट एनर्जीज में, राइट। तो ये हैं कहीं ना कहीं उनके थॉट्स। अगर आपके साथ रेजोनेट करें तो लाइक, कमेंट, फॉलो, शेयर ज़रूर करें। Bye bye, take care.